नमो मित्रों, कुछ दिनों पूर्व एक चलचित्र मैंने प्रकाशित किया था, हरे कृष्ण मंत्र में हरे शब्द का क्या अर्थ है। उस पर अनेक टिप्पणियां आई और जलज गुप्ता, श्रीमान जलज गुप्ता, आपका प्रश्न, नित्यानंद जी हर हर महादेव में हर का अर्थ भी बता दीजिए। इन्होंने पूछा है हर हर महादेव जो एक प्रसिद्ध जय घोष है, युद्ध घोष है, दिग्घोष है, उसमें हर शब्द का क्या अर्थ है। यदि आप अंतर्जाल पर खोजें तो आपको कुछ ऊटपटांग बातें मिल जाएंगी, जैसे हर शब्द का अर्थ है हर कोई, तो हर कोई महादेव है, यह हर हर महादेव का अर्थ है। पर यह सब मन बहलाने के लिए ठीक है। हर शब्द का अर्थ प्रत्येक व्यक्ति यहाँ नहीं है, यहाँ हर शब्द संस्कृत का है जिसमें प्रत्येक इसका अर्थ नहीं होता है। तो हर हर महादेव का शब्द का क्या अर्थ है, इस हर हर महादेव जय घोष का अथवा दिग्घोष का, युद्ध घोष का क्या अर्थ है। इसके अर्थ पर आने से पहले कुछ विचार कर लें, क्या ऐसी कोई उक्ति संस्कृत साहित्य में है? तो संस्कृत साहित्य में, प्राचीन संस्कृत साहित्य में हर हर महादेव प्रयोग मेरे संज्ञान में तो नहीं है। हो सकता है आपके संज्ञान में हो तो आप अवश्य अपनी टिप्पणी छोड़ें और बताएं। हाँ, इससे मिलती जुलती एक उक्ति अवश्य है और वह उक्ति कहाँ प्राप्त होती है? कुमार संभवम, कालिदास कृत कुमार संभवम में तृतीय सर्ग बड़ा सुंदर सर्ग है, बहुत ही अद्भुत और अलौकिक सर्ग है, जिसमें शिव के द्वारा काम दहन का वर्णन कालिदास ने किया है, कविता कामिनी विलास कालिदास ने किया है। तो वहां जब शिव तीसरा नेत्र खोलते हैं, जब क्रुद्ध होकर तीसरा नेत्र खोलते हैं, तो कालिदास वहां बहुत सुंदर वर्णन करते हुए लिखते हैं, क्रोधम प्रभो संहर संहरेति यावद् गिरः खे मरुतां चरन्ति तावत् सवह निर्भवनेत्र जन्मा भस्मावशेषम मदनं चकार। तो कालिदास क्या कहते हैं? क्रोधम प्रभो संहर संहरेति, हे प्रभो क्रोधम संहर संहर, हे प्रभो क्रोध को हर लीजिए हर लीजिए। ऐसा यावत गिरह खे मरुताम चरंती, जब तक देवताओं की ऐसी वाणी आकाश में ही गूंज रही थी, आकाश में ही जा रही थी, तावत सवह निर्भवनेत्र जन्मा, तब तक भव के नेत्र से उत्पन्न, शिव के नेत्र से उत्पन्न उस वहनी ने, उस अग्नि ने क्या किया? भस्मावशेषम मदनन चकार, मदन को, कामदेव को भस्म का अवशेष बना दिया, उसको भस्मीभूत कर दिया, भस्म सात कर दिया। बहुत ही अच्छा पद्य है कुमार संभवम में तीसरे तीसरे सर्ग में। तो यहां प्रयोग क्या है? प्रभो क्रोधम संहर संहर, संहर संहर क्रोधम प्रभो, अथवा कहें संहर संहर प्रभो। प्रभो तो महादेव के लिए, शिव के लिए प्रयुक्त हुआ ही है, और संहर संहर, हर लो हर लो, हर और संहर एक ही धातु से आते हैं, सम उपसर्ग जुड़ जाए तो समहर। हर शब्द का अर्थ है तुम हर लो, मध्यम पुरुष का एक वचन रूप है। हरतु हरताम हरंतु हर, इस प्रकार। तो हर अर्थात तुम हर लो, मध्यम पुरुष एक वचन। समहर तुम अच्छे से हर लो, तो क्रोधम प्रभो संहर संहरे, अथवा क्रोध का संहार कर दो, क्रोध को अच्छे से हर लो, क्रोध को खींच लो, क्रोध को, क्रोध का त्याग कर दो। तो संहर संहर प्रभु, हे प्रभु संहर संहर, हे प्रभु क्रोध का संहार करें, संहार करें, हे प्रभु क्रोध को हर लें, हर लें। यह उक्ति कालिदास के कुमार संभवम महाकाव्य में प्राप्त होती है। इसके जैसी हर हर महादेव और संहर संहर प्रभु दो बार क्यों कहा गया? अनुनय के लिए, विनय के लिए अथवा संभ्रम के कारण। जैसा महाभाष्य में पतंजलि कहते हैं, संभ्रम में द्विरुक्ति अथवा त्रिरुक्ति हो जाती है अथवा अनेकोक्ति हो जाती है। जैसे उदाहरण बहुत अच्छा देते हैं, लौकिक उदाहरण है, अहिर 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 बुद्ध्यस्व बुद्ध्यस्व बुद्ध्यस्व, सांप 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 जागो जागो जागो। तो कहीं सांप दिख जाए कि लोग सो रहे हो, सांप आ जाए तो दूसरा व्यक्ति सो रहा हो तो पहला व्यक्ति कैसे जगाएगा? सांप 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 भागो भागो भागो, सांप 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 जागो जागो जागो। तो अहिर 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 बुद्ध्यस्व बुद्ध्यस्व बुद्ध्यस्व, ऐसा उदाहरण महाभाष्य में पतंजलि ने दिया है। कहने का तात्पर्य है संभ्रम की अवस्था में अथवा उत्साह के अतिरेक की अवस्था में द्विरुक्ति अथवा त्रिरुक्ति हो जाती है। तो हर हर संहर संहर प्रभो, जब उत्साह का अतिरेक हो अथवा संभ्रम का अतिरेक हो अथवा भय का अतिरेक हो, जो इन अवस्थाओं में दो बार अथवा तीन बार एक शब्द का उच्चारण होता है। तो इसीलिए प्रभो क्रोधम संहर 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 प्रभो, इससे मिलती जुलती उक्ति है हर हर महादेव, जिसका उदाहरण प्राचीन संस्कृत साहित्य में हमें नहीं मिला। आपको संज्ञा, आपके संज्ञान में हो तो अवश्य बताएं। हाँ, आधुनिक संस्कृत साहित्य में एक उदाहरण मेरे संज्ञान में है और वह उदाहरण है इस महाकाव्य में जो आपके पटल पर अब मैं दिखा रहा हूं। यह है शिवराज विजय। शिवराज विजय, शिवाजी महाराज का सुंदर चित्र है और यह आधुनिक बाण श्रीमद अंबिका दत्त व्यास महाभाग का यह गद्य काव्य है। और इसके द्वितीय निश्वास के अंत में जब महाराष्ट्र सेना और यवन सेना का युद्ध हो रहा है तो अंबिका दत्त व्यास उसका चित्रण करते हुए कहते हैं महाराष्ट्र के सिंह समान सैनिकों के बारे में, तेषाम हर हर महादेव गर्जन पुरस्सरम छिंधि भिंधि मारय विपोथय इति कोलाहलः प्रत्यर्थिनां च खुदा तोबा अल्लादि पारस्य पद्मयः कलकलो रोदसी समपूरयत। तो इसका अर्थ टीका यहाँ हिंदी की है श्रीमान रमाशंकर मिश्र की, और अर्थ मैं हिंदी का इन्हीं का पढ़ देता हूँ। उनके अर्थात महाराष्ट्र के सैनिकों के, मराठा सैनिकों के हर हर महादेव इस गर्जन के साथ ही छिंधि भिंधि मारय विपोथ, अर्थात छेदन करो, भेदन करो, मारो, पटको आदि इस कोलाहल से तथा शत्रुओं के खुदा, तोबा, अल्लाह आदि पारसी, फारसी शब्दमय कोलाहल ने आकाश और पृथ्वी को परिपूर्ण कर दिया। बहुत सुंदर युद्ध का चित्रण वीर रस से परिपूर्ण श्रीमद अंबिका दत्त व्यास जी कहा शिवराज विजय में। तो यहाँ हर हर महादेव युद्ध के प्रसंग में ही में ही इसका प्रयोग है शिवराज विजय महा महाकाव्य में, क्षमा कीजिए गद्य काव्य में। यह प्रकाशन है चौखंभा का ही प्रकाशन है, जहाँ हाँ चौखंभा सुरभारती प्रकाशन से यह प्रकाशित है, आप चाहें तो कीन सकते हैं। तो युद्ध के प्रसंग में संस्कृत साहित्य में, आधुनिक संस्कृत साहित्य में हर हर महादेव का उदाहरण भी है। हो सकता है अन्य उदाहरण हो, मेरे संज्ञान में नहीं है। मध्यकाल में ही यह युद्ध घोष प्रचलित हुआ होगा, ऐसा हम मान सकते हैं। प्राचीन संस्कृत साहित्य में उदाहरण नहीं मिलते। हो सकता है मराठों के समय हुआ, हो सकता है उससे पहले हुआ हो, इसका संज्ञान मुझे नहीं है, परंतु युद्ध घोष यह अवश्य है। तो इससे हम यह यह हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं अंबिका दत्त व्यास जी के उदाहरण से और जनश्रुति के आधार पर यह एक युद्ध घोष है, हर हर महादेव। तो इसका क्या अर्थ होता है? युद्ध में यदि हर हर महादेव कह रहे हैं तो महादेव अर्थात शिव, हे महादेव, महान शासौ देवश्च महादेव तत्समुद्धौ महादेव, हे महादेव, हे शिव, हर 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 लो हर लो, शत्रुओं को हर लो, शत्रून हर हर महादेव, शत्रुओं को हर लो हर शत्रुओं का संहार करो, शत्रुओं का संहार करो। और दूसरी रोचक बात, हर जो है वह शिव का नाम भी है। हरति इति हर, जो हरण करता है उसे हर कहते हैं। रोचक बात, हरति इति हरि, जो हरण करता है उसे हरि भी कहते हैं। आप जानते हैं हरिद्वार में जो हर की पौड़ी है उसे हरि की पौड़ी भी कहते हैं। तो हरि हर शब्द का अर्थ समान ही है, एक ही धातु है, ह्रीन हरणे धातु से हरतीति हर और हरतीति हरे। तो हर जो है शिव का नाम भी है, रुद्र का नाम भी है। तो हर हर महादेव अर्थात शिव शिव महादेव ऐसा अर्थ भी है। तीनों को संबोधन रूप मान लेते हैं। दोनों को क्रिया रूप माने तो हर हर महादेव, हे शिव शत्रुन हर हर, शत्रुओं को हर लो हर लो। हमारे यदि युद्ध की अवस्था ना हो तो हमारे आंतरिक शत्रुओं को हर लो, और युद्ध घोष तो है ही, तो विपक्षी शत्रुओं को हर लो, उनका संहार करो, हम तो माध्यम हैं। यह हर हर महादेव में हर का अर्थ है और हर हर महादेव उक्ति का अर्थ है। ऐसा मेरा विचार है। हो सकता है कुछ अन्य लोगों के कुछ अन्य विचार हों, कुछ अन्य निष्कर्ष हों, कुछ लोगों के पास अन्य उदाहरण हो संस्कृत साहित्य में अथवा इतिहास में इसके, तो आप उनका संकेत अवश्य दीजिएगा जिससे सारे श्रोता और दर्शक लाभान्वित हों। इसी के साथ यह सत्र समाप्त होता है। फिर किसी विषय को लेकर आपसे भेंट होगी। नमो वः।